नमस्कार, om sai ram. Sai samarth shakti channel में सभी साई भक्तों का स्वागत है। sai baba का प्रारंभिक जीवन। sai baba का जन्म शिरडी में हुआ, मगर इनका जन्म किसके घर हुआ इसमें अभी मतभेद है। फिर भी ऐसा बताया जाता है कि ब्राह्मण जोड़े के यहाँ पाथरी गांव में जन्मे sai baba को फकीर को सौंप दिया गया था। ये उनके आखिरी दिनों में उन्हीं के द्वारा बताए गए शब्द है। उनकी जन्म की तारीख तय नहीं है और पहली बार बाबा सोलह साल में वे महाराष्ट्र के शिरडी गांव पहुंचे थे। लोग उन्हें देखकर हैरान रह गए थे, क्योंकि एक लड़का जिसकी उम्र बहुत कम है वो नीम के पेड़ के नीचे आसन बिछाए ध्यान लगा रहा है। बिना खाए पिए इन्होंने कई दिन ऐसे ही व्यतीत कर दिए और इसके बाद लोग इस युवा पर बहुत आस्था रखने लगे। गांव के प्रमुख की पत्नी बायाजाबाई ने बचपन में sai baba के कल्याण के बारे में पूछताछ की और धीरे-धीरे बाबा के लिए वे खाना भी लाया करती थी। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि sai baba का जन्म महाराष्ट्र के पाथरी गांव में हुआ, लेकिन इनके माता-पिता और बचपन की कोई जानकारी नहीं है। उनके बारे में साई सत्य चरित्र किताब में ऐसा लिखा है, शिरडी के उस नीम के पेड़ के नीचे इन्होंने कई बरसात, सर्दी, गर्मी बिता दिए। इतनी कठोर तपस्या करने के बाद गांव वालों ने इन पर ध्यान देना शुरू किया और इनके पास आकर बैठने लगे। तो वही कुछ लोग इन्हें पागल भी कहते थे, तो कुछ इनके ऊपर पत्थर फेंकते थे। sai baba एक दिन अचानक इस गांव से चले गए और फिर इनका पता नहीं चला। तीन सालों तक शिरडी में रहने के बाद वे गायब हुए और एक साल बाद फिर शिरडी लौट कर आए, तो आखिरी समय तक यही रह गए। om sai ram.